उज्जैन में हुए सिंहस्थ के बाद मालवा के लोगों ने फिर से कुंभ के दर्शन किए। Pitreshwar Hanuman Dham में लगे आस्था के महाकुंभ में सिंहस्थ के जैसा ही दृश्य दिखाई दिया। हजारों श्रद्धालुओं की भीड़ के बीच धर्म और अध्यात्म के शिखर पर विराजित संत महात्माओं के सानिध्य में हुए विराट धार्मिक महोत्सव में Pitreshwar Hanuman Dham में हनुमान जी प्रतिष्ठित हुए। सभी संत महात्माओं ने इसे एक दिव्य अवसर बताया। Pitreshwar Hanuman Dham पर जूना पीठाधीश्वर आचार्य महामंडलेश्वर अवधेशानंद, परम पूज्य संत मुरारी बापू, महामंडलेश्वर गुरु शरणानंद, महामंडलेश्वर रघुमुनि, अखाड़ा परिषद के नरेंद्र गिरी, महामंडलेश्वर साध्वी कनकेश्वरी देवी, ब्रह्मऋषि उत्तम स्वामी, महामंडलेश्वर चिन्मयानंद ने प्राण प्रतिष्ठा के संस्कार पूर्ण करवाए। प्राण प्रतिष्ठा के बाद हनुमान जी को छप्पन भोग का प्रसाद चढ़ाया गया। इसके बाद महामंडलेश्वर चिन्मयानंद और यज्ञाचार्य राजेश शर्मा के मार्गदर्शन में कैलाश विजयवर्गीय, रमेश मेंदोला, आकाश विजयवर्गीय ने 101 फीट ऊंची केसरिया ध्वजा भी चढ़ाई। हनुमान जी के विराट प्रतिमा के दर्शन कर पूज्य संत मुरारी बापू अत्यंत प्रसन्न हो उठे। उन्होंने कहा कि हनुमान जी की सेवा और भक्ति के जीवंत प्रतीक हैं। राम जी की भक्ति में तल्लीन रहते हुए वे सदैव राम काज के लिए तत्पर रहते हैं। सेवा को भक्ति, भक्ति को सेवा बनाने का गुण हम सबको हनुमान जी से सीखना चाहिए। कैलाश विजयवर्गीय ने बताया कि पितरेश्वर धाम में प्राण प्रतिष्ठा तो हो गई है, लेकिन प्राण प्रतिष्ठा का समारोह तीन मार्च तक चलेगा। तीन मार्च को ही नगर भोज होगा। ये नगर भोज बड़ा गणपति से लेकर पितरेश्वर धाम तक होगा। इस नगर भोज में सभी शहरवासी सादर आमंत्रित हैं। इस अवसर पर कैलाश विजयवर्गीय, आशा विजयवर्गीय, भाजपा प्रदेश संगठन मंत्री सुहास भगत, जयपाल सिंह चावड़ा, विधायक रमेश मेंदोला, आकाश विजयवर्गीय, चंदू राव शिंदे, आनंद राव शिंदे, हरिनारायण यादव, राजेंद्र राठौर, मुन्नालाल यादव, के के गोयल, महेश दलोत्रा, वीरेंद्र यादव, सुमित मिश्रा सहित अनेक भक्तजनों ने आशीर्वाद प्राप्त किया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.